हे स्वागत है दोस्तों आप सभी का, मैं हूं सौरभ दहिवदकर, आपका मैथमेटिकल एंड मोटिवेशनल मेंटर। वापस नया session pair of straight line का INTENSIVE SERIES अपन ने शुरू की है। From the boards point of view हम लोग का मकसद यही है कि बोर्ड्स में आप टॉप से टॉप मार्क्स स्कोर कर सके। तो शुरू करते हैं सेशन फोर के साथ। टॉपिक का नाम तो आप जानते ही हो, pair of straight line. But अगर किसी ने session three, session two, session one नहीं देखा है, वन टू थ्री सेशन नहीं देखे हैं, तो वापस एक बार बता देता हूँ, आई बटन पे क्लिक कर दीजिए, वहां पे प्लेलिस्ट मिल जाएगा। तीनों सेशन प्रॉपरली रिवाइज कर दीजिए ताकि सेशन फोर आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाए, क्योंकि ये सेशन में काफी सारे कंसेप्ट और न्यूमेरिकल हम लोग कवर करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं, बट उसके पहले एज पर our rule हम लोग थोड़ा रिवाइज कर देते हैं कि अपन ने लास्ट टाइम क्या क्या पढ़ा था, ताकि आपको भी थोड़ा अंदाजा आ जाए। तो कंडीशंस पढ़े थे। The first condition was h square minus a b, hopefully you can remember this, is greater than zero. Second condition हुआ था h square minus a b is equal to zero, and third condition था अपना h square minus a b is less than zero. अब याद करो, ये अगर ग्रेटर देन जीरो होता है तो lines are distinct, right? Distinct मतलब क्या, डिफरेंट। ये अगर is equal to zero है तो इसको कोइंसिडेंट। याद करो मैंने एक नाम बताया था, राइट? नाम क्या था, sandwich, perfect. And the last one, ये doesn't exist, does not exist, right? ये एग्जिस्ट करेगा ही नहीं, ठीक है, क्योंकि आप सभी जानते हो कि under root h square minus a b होता है। तो अगर मैं लेस देन जीरो बोलूँ तो यहाँ पे आ जाएगा नेगेटिव नंबर, यहाँ पे नेगेटिव आ गया स्क्वायर रूट के अंदर, तो ये तो नाइंसाफी हो गई, क्योंकि ये हो गया इमेजिनरी पार्ट, ठीक है। तो जाहिर सी बात है ये तीन कंडीशन हम लोग ने देखे थे, उसके साथ साथ और दो फॉर्मूलाज भी मैंने बताया था आपको। Hopefully you can remember that formulas. That is, first one was m one plus m two, मतलब sum of the slope, and the second one is शाबाश प्रोडक्ट ऑफ the slope. याद करो ये दोनों फॉर्मूले क्या क्या थे। Sum of the slope was two h by b, right, and this was a by b. Okay, तो ये बहुत सिंपल फॉर्मूले हम लोग सेशन थ्री में उसके ऊपर न्यूमेरिकल भी किया था। आज सेशन फोर भी उसी के ऊपर डिपेंड है। तो अगर अभी भी किसी को नहीं पता फटाफट लिख दो। जाते हैं अपने पहले सम की ओर। ओके गाइज, ये रहा आज का सेशन फोर का पहला क्वेश्चन आपके सामने। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, लिखते समय पहला क्वेश्चन मार्क कर लो, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Find the value of k if slope of one of the lines represented by, line का इक्वेशन दे दिया है, four x square plus k x y plus y square is equal to zero is four times the slope of the other line.
अब चेक करो यहाँ पे जो इक्वेशन दिया है, ये जो इक्वेशन उन्होंने जो दिया है that is called as a homogeneous equation, सबका पावर क्या है, सेम है। अब जैसे ही वो लोग ये दे देते हैं तो पहला टास्क क्या होना चाहिए, कंपेयरिंग। शाबाश गाइज, आपको समझ गया है, कंपेयरिंग कर देंगे किसके साथ, वो भी लिख देता हूं मैं यहाँ पे, a x square plus two h x y plus b y square is equal to zero. चलो लग गया, तो यहाँ पे a का वैल्यू भी लिख देते हैं, just compare, come on. X square का कोएफिशिएंट यहाँ पे कितना है, a है, यहाँ पे कितना है, फोर है, तो a का वैल्यू हो गया फोर। कम ऑन, घाई नहीं करने का डायलॉग याद रखो, क्या है, घाई नहीं करने का। तो टू एच, यहाँ पे एक्स वाई का कोएफिशिएंट क्या है, टू एच, यहाँ पे क्या है, के, तो यहाँ पे आ गया सिंपली के, राइट। सिमिलरली यहाँ पे वाई स्क्वायर का कोएफिशिएंट कितना है, बी, यहाँ पे कितना है, वन, तो बी का वैल्यू कितना आ गया, वन। ग्रेट। तो ये सारे वैल्यू मिलने के बाद उन्होंने कहा है slope of one is four times the other. अब एक काम करते, एक ही स्लोप कंसीडर करते तो सिंपल बात हो गई, let the slope of the lines represented by, ठीक है, लिख देता हूं from the board's point of view, अपना सीरीज है ये, तो let the slope of the lines, slopes of the lines are m and four m. क्यों m and four m? क्योंकि एक अगर स्लोप m है तो दूसरा स्लोप क्या होना चाहिए, शाबाश, फोर एम होना चाहिए, क्योंकि फोर टाइम्स है ना, राइट। ये उन्होंने दे दिया यहाँ पे फोर टाइम्स है, तो सिंपल हो गया, m है और फोर एम है, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ दो फॉर्मूला अपने को पता है, sum of the slope, sum of slopes, can you just tell me sum of slope कितना आता है, come on, m one plus m two होता है ना, तो इस केस में कितना हो गया, m plus four M, क्योंकि पहला स्लोप कितना है, m है, दूसरा स्लोप कितना है, फोर एम है, तो m plus four M कितना हो गया, five m. But sum of the slope तो अपने को पता है क्या फॉर्मूला होता है सम ऑफ the slope का। देखो सम ऑफ the slope का फॉर्मूला क्या होता है, टू एच बाई बी। अच्छा प्लस और माइनस है, ग्रेट, माइनस है, तो यहाँ पे तो खत्म हो गया। देखो कितना सिंपल हो गया। देयरफॉर मैं फाइव एम को कंपेयर कर सकता हूँ, टू एच कितना है मेरा, यहाँ पे के है ना, तो यहाँ पे माइनस के बाई बी बोल सकता हूं मैं, बरोबर है। तो ये एक रिलेशन हो गया, इसको इक्वेशन नंबर वन में यहाँ पे एज्यूम कर लेता हूँ। Any doubt? अब ये तो था सम ऑफ the slope के लिए। अब चेक करते हैं प्रोडक्ट ऑफ the slope क्या बोल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे लगे तो लिख देते हैं product of slope, product of slopes क्या आने वाला है, can anybody please tell me? Yes, शाबाश, m one into m two. चलो एम वन कितना है, एम है, एम टू कितना है, फोर एम है। ग्रेट गाइस, तो यहाँ पे कितना आ गया, four m square. But product of the slope का फॉर्मूला आपको पता है कितना है, a by b. Good going guys, a का वैल्यू पता है मेरे को, अब तो खत्म हो गया। देखो सम इधर ही खत्म, पूरा किल कर देने का, हिट कर देने का सम को। देखो कैसे, क्योंकि यहाँ पे Four M square compare हो जाएगा किसके साथ, ए बाई बी के साथ। ए और बी का वैल्यू कितना है पता है मेरे को, फोर बाई वन। तो एम स्क्वायर का वैल्यू कितना हो गया, खत्म हो गया गाइस। चलो लास्ट पार्ट है, can anybody please tell me, four four cancel out, तो बचा कितना, वन। तो एम का वैल्यू कितना आया, ग्रेट, एम का वैल्यू कितना आया, वन आया, राइट। लेकिन एम स्क्वायर का वैल्यू वन है तो एम का वैल्यू प्लस और माइनस वन दोनों भी हो सकता है, I agree. तो काम करते हैं ना, ये एम स्क्वायर सॉल्व करते हैं इसके साथ, देखो क्या मिलता है अपने को, है ना, के का वैल्यू मिल जाएगा अपने को, बात खत्म हो जाएगी फिर तो। देयरफॉर सीधा यहाँ पे कर देंगे कंपेयरिंग वन एंड, इसको इक्वेशन नंबर टू कर देता हूं मैं, ठीक है, कंपेयरिंग वन एंड टू। तो यहाँ पे चेक करो, कंपेयरिंग कर दिया तो can anybody please tell me, can anybody please tell me guys, इसको क्या करूं, स्क्वायर कर देता हूं ताकि एम स्क्वायर का वैल्यू मैं वहां पे डाल सकूं, बात खत्म हो जाएगी। देखो कुछ नहीं, ज्यादा टेंशन नहीं लेने का। देखो यहाँ पे तो स्क्वायरिंग कर दिया तो ये हो गया ट्वेंटी फाइव एम स्क्वायर बरोबर फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, एम का square m square which is equal to minus k. B का वैल्यू तो यहाँ से पता ही है ना, डाल दो खत्म हो जाएगा। तो कम ऑन, यहाँ पे minus k is equal to twenty five, m square का वैल्यू कितना है, वन है, तो ये हो गया twenty five. Are you getting my point guys? तो के का वैल्यू कितना आ गया, चलो के का वैल्यू कितना आ गया। बट एक और चीज है, पता है आपको, एक और चीज है, आपने यहाँ पे स्क्वायरिंग किया, यहाँ पे किया क्या, नहीं किया, तो यहाँ पे स्क्वायरिंग करना पड़ेगा ना अपने को। तो ये माइनस के का स्क्वायर कितना हो जाएगा, पॉजिटिव के स्क्वायर हो जाएगा, प्लस वन का तो वही रहने वाला है, तो ये माइनस हटा देता हूं मैं। तो ये वैल्यू आ गया के स्क्वायर का, तो के का वैल्यू कितना आ गया, प्लस और minus five. You have to consider both the values guys, because यहाँ पे पावर कितना है, टू है, तो ऑब्वियसली के का वैल्यू दो अपन एक्सपेक्ट जरूर करेंगे। अच्छे से पूरा सम एक बार देख लो, कुछ डाउट है तो बेशक बिंदास आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, पर्सनली हम लोग आपका डाउट सॉल्व करेंगे, क्योंकि अपना INTENSIVE SERIES का मेन एम वही है। चलो शुरू करते हैं नेक्स्ट सम के साथ। ओके गाइस, सेकंड क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। Find k if slopes of the lines represented by three x square plus k x y minus y square is equal to zero differ by four. अभी आप कहोगे वहां पे था फोर टाइम्स, यहाँ पे डिफर बाय फोर, क्या ज्यादा फर्क पड़ेगा? बहुत ही ज्यादा फर्क पड़ने वाला है। लेकिन सम चालू करने से पहले मैं कुछ आपको एक ट्रिक बताना चाहता हूँ। कौन सी पता है आपको, पता भी रहेगा, नहीं पता है जिनको उनके लिए मैं बताना चाहता हूँ, because ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आगे आने वाले कई सारे चैप्टर्स में इसकी अपने को बहुत जरूरत पड़ने वाली है।
If I say you कि यार M one minus M two the whole square, okay, क्या आता है formula, M one square minus two M one M two, okay, plus M two square. ये सबको पता है, राइट, ये सबको पता है, मतलब a minus b the whole square का यहाँ पे अपन ने फॉर्मूला कर दिया। अब एक काम करते हैं, ये पूरे फॉर्मूले में मैं दो चीजें है ना यहाँ पे एडजस्ट कर देता हूँ। कौन सी पता है, M one minus M two the whole square है ना, तो मैं यहाँ पे plus four M one M two adjust कर लेता हूँ। अभी ये साइड पे एडजस्ट किया तो ऑब्वियसली ये साइड पे भी एडजस्ट करना चाहिए, तब जाके तो क्या होने वाला है, इंसाफ होने वाला है। ठीक है, अपन इंसाफ दिलाते हैं हर एक इक्वेशन को। तो यहाँ पे होना चाहिए एम टू का square plus four M one M two. मैंने कुछ नहीं किया, बस एम वन एम टू को क्या किया, एडजस्ट किया। अब एक चेक कर लेते हैं गाइज, इधर मजा आने वाला है। एम वन, ठीक है, ये माइनस टू है, ये प्लस फोर है, मतलब कितना होगा M one square plus two M one M two, plus two हो जाएगा, राइट। तो प्लस एम टू का स्क्वायर, इसका मतलब क्या है, ये हो गया M one plus M two the whole square. इसी का मतलब हो गया ये four M one M two है ना, अब ये साइड पे क्या करेंगे, एडजस्ट करेंगे, तो यहाँ पे क्या मिलेगा, M one minus M two the whole square which is equal to M one plus M two the whole square minus four M one M two. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट ये फॉर्मूला है, अगर किसी को नहीं पता तो पूरा ये अच्छे से लिख के लो, कहाँ से आया कैसे आया, क्योंकि ये सब में इसकी जरूरत बहुत ज्यादा है। कई सारे लोगों को मैथ्स में प्रॉब्लम क्या होता है पता है, सर आपको कैसे पता ये न्यूमेरिकल में आपको यही फॉर्मूला यूज करना है। Don't worry बेटा, जब भी आप ये चैनल पे हो, INTENSIVE SERIES देख रहे हो, तो मैं जरूर ये सारी चीजें डिटेल में बताने वाला हूँ। वीडियो को कंटिन्यू देखते रहिए, अगर चाहिए तो ये पूरा अच्छे से लिख दो। बढ़ते आगे। अब मैंने जो आपसे वादा किया है कि मैं हर एक चीज आपको बताऊंगा, let's see कैसे हम लोग आगे बढ़ने वाले। सबसे पहले कंपेयर कर देते एज यूजुअल। पहले क्या करना है, कंपेयरिंग कर देना है। कर दो कंपेयरिंग विथ किसके साथ, ये भी आपको पता है। Come on, a x square plus two h x y plus b y square is equal to zero. अच्छा, कई सारे लोग अभी भी सिर्फ वीडियो देख रहे हैं, तो प्लीज उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप नोटबुक और पेन लेके बैठिए ताकि हर एक सम प्रॉपरली नोट डाउन करो। From the board's point of view बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट ये होने वाला है, ठीक है। तो कंपेयर करने के बाद ए का वैल्यू कितना आता है ये भी आप ही बताओगे मेरे को, ठीक है। कम ऑन, यहाँ पे ए का वैल्यू कितना है, थ्री है। कंपेयर करने के बाद यहाँ पे टू एच का वैल्यू कितना है, ग्रेट, ये two h is equal to k जैसे वैसे रखते हैं, ठीक है। बी का वैल्यू कितना है, क्या एनीबडी टेल मी। यहाँ पे वाई स्क्वायर का कोएफिशिएंट बी है, यहाँ पे वाई स्क्वायर का coefficient great, it is minus one, तो यहाँ पे आ गया माइनस वन, राइट। आगे बढ़ता हूं अभी। अब एक चीज उन्होंने क्या दिया है, slopes are differ by four, ठीक है। तो कंसिडर कर लेते पहले, let M one and M two M two are the two slopes, ठीक है, are the two slopes of lines, ठीक है, slopes of lines. Any doubt up to this? ठीक है, मैंने कुछ ज्यादा किया ही नहीं इनफैक्ट, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपल सी बात हो गई। अब जो दो फॉर्मूले अपने को पता है पहले उनसे आगे बढ़ लेते हैं। Sum of the slope, sum of the slope क्या होता है, m one plus m two, ये तो सबको पता है, right. M one plus m two कितना होता है, minus two h by b, ठीक है। तो वो पहले कर देते हैं अपने को, तो minus two h by b. देखो मैथ्स का फायदा क्या होता है, जो पहले कर पता है ना वो कर लो, कर लो, टेंशन ही नहीं, तो सब कुछ अपने पास अवेलेबल हो जाएगा अपने आप, भगवान की देन है, ठीक है। तो यहाँ पे माइनस टू एच के जगह पे क्या डालना है, के डालना है, ग्रेट। बी के जगह पे माइनस वन, खुशी खुशी यहाँ पे आंसर कितना आ गया, के आ गया, मतलब सम ऑफ the slope कितना आ गया, के आ गया। इसको हमेशा इक्वेशन नंबर वन कर देने का, तो टेंशन नहीं रहता है। फिर आगे है प्रोडक्ट, ठीक है, product, can you please tell me, ये तो सबको पता है, come on, m one into m two कितना होता है, a by b, great going guys. A कितना है, three, three by minus one, answer कितना आया, minus three. Obviously this will be an equation number two. I think यहां तक किसी को कुछ डाउट नहीं होना चाहिए। अब आने वाला है असली मजा, ठीक है, ध्यान देना, according to the given condition, ठीक है, अकॉर्डिंग टू गिवन कंडीशन क्या है, can anybody please tell me, according to given condition क्या है, slopes are differ by four, मतलब डिफर मतलब m one minus m two भी हो सकता है या फिर m two minus m one भी हो सकता है। Are you getting my point? तो कोई बंदा अगर यहाँ पे m two minus m one लिख रहा है तो भी सही है, मैं अगर m one minus m two लिख रहा हूं तो भी सही है। इसके लिए दोनों का सॉल्यूशन सही होना चाहिए, इसके लिए मैंने क्या डाल दिया, मॉड डाल दिया। जैसे ही मॉड डालते हो आप कैसे भी इसको शफल करो, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो यहाँ पे मैंने फोर लिख दिया। अब आने वाला है असली मजा। अभी आप कहोगे मॉड तो डाल दिया, लेकिन ये मॉड को तो हटाना पड़ेगा ना, तो मॉड को कैसे हटाएंगे? देखो जिंदगी का ये रहस्य है, it is a life statement, ठीक है। लाइफ स्टेटमेंट मतलब क्या, जिंदगी का रहस्य। कभी भी अगर मॉड को हटाना है, सिंपल है, पहले दिमाग में ख्याल आना चाहिए squaring on both the side. क्या बोला मैंने, squaring on both the side कर दो। फिर स्क्वायरिंग कर दिया तो m one minus m two का क्या हो गया, स्क्वायर हो गया, और यहाँ पे क्या हो गया, फोर का सिक्सटीन हो गया। Are you getting my point? देखो मॉड भी हट जाता है और अपने को स्क्वायर भी मिलता है, कितना मजेदार चीज है ना। बट इसके पहले जो मैंने एक्सप्लेनेशन बताया वहां से ही तो आगे बढ़ेंगे। अपने को फॉर्मूला तो पता है guys, m one minus m two का whole square is equal to, देखो आपका जो क्वेश्चन था कि सर आपको कैसे पता चला कि ये सम में वो फॉर्मूला यूज करना है, जवाब मिल गया, क्योंकि मेरे को ये ये मिला है ना, तो इसको एक्सपांड करके तो मेरे को कुछ नहीं हासिल होने वाला है। तो better way m one minus m two is equal to क्या कर देंगे, m one plus m two the whole square minus Four m one m two. देखो ये फॉर्मूला अभी कितनी खुशी खुशी से अप्लाई होने वाला है। M one plus m two आपको ऑलरेडी पता है फ्रॉम this, तो ये हो जाएगा k square minus four m one m two कितना है minus three. Any doubt guys? And basically इसका वैल्यू भी तो अपने पास अवेलेबल है, that is sixteen. खत्म कर दो ना, क्यों टेंशन चाहिए जिंदगी में। यहाँ पे हो गया sixteen is equal to k square plus twelve, खत्म हो गया। के स्क्वायर का वैल्यू कितना आ गया, ट्वेल्व को अगर मैं यहाँ पे एडजस्ट कर लूँ तो कितना आ गया, चेक करो, सिक्सटीन माइनस ट्वेल्व कितना होता है, बच्चा बच्चा जानता है यार, it is four. तो के का वैल्यू कितना हो गया, प्लस और माइनस टू। अच्छे से इसको बॉक्स कर देने का, डेकोरेट करने का। This is what your final answer. Okay, if you have any doubt you can write down in the comment box. बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट सम की ओर। ओके गाइज, ये रहा थर्ड क्वेश्चन आपके सामने, चेक कर लेते हैं। Again we have to find out the value of k. If slope of the one of the lines given by k x square plus four x y minus y square is equal to zero exceeds the slope of the other by eight, मतलब दूसरे लाइन का जो स्लोप है वो पहले लाइन से एट से क्या हो रहा है, एक्सीड हो रहा है, मतलब क्या हो रहा है, ज्यादा हो रहा है। अब देखो पहला सम लिया था डिफर बाय फोर, दूसरा सम लिया था फोर टाइम्स, ठीक है, मतलब डिफरेंस, मतलब डिफरेंस ले लिया, मतलब सब्ट्रैक्शन ले लिया दो स्लोप के बीच में, मल्टीप्लीकेशन ले लिया, यहाँ पे अभी एडिशन आ गया। अब देखो INTENSIVE SERIES का है ना अपना मेन तो यही है कि मैं हर एक सम यहाँ पे कवर करने का कोशिश जरूर कर रहा हूँ। वीडियो को एंड तक देखिए ताकि सारे कंसेप्ट आपको कवर और अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है। तो पहला चीज, जैसे एज you know, पहला चीज हम लोग हमेशा क्या करते हैं, कंपेयर ही करते हैं। तो कंपेयरिंग कर दो, कंपेयरिंग विथ किसके साथ, a x square plus two h x y plus b y square is equal to zero, है ना। तो हो गया, ए का वैल्यू कितना है यहाँ पे, इसके साथ कंपेयर किया तो के है, ठीक है। टू एच का वैल्यू अब थोड़ा फटाफट लिखेंगे क्योंकि इसकी आदत हो चुकी है अभी आपको। तो बी का वैल्यू हो गया माइनस वन, तो ए मिल गया, टू एच मिल गया और बी भी मिल गया। फटाफट जैसे आपको पता है, let m one m two, मैं INTENSIVE SERIES में हूँ, राइट, मतलब अपना INTENSIVE SERIES चालू है तो हर एक पॉइंट लिखना जरूरी है। Let m one and m two, m two are two slopes. Okay, so can you please tell me यहाँ पे रिलेशन क्या होने वाला है, एक्सीड हो रहा है। एक्सीड हो रहा है मतलब क्या, suppose m two is equal to मैं लिख सकता हूँ एम वन प्लस एट, मतलब एम टू स्लोप है, रिजल्ट है, वो एट से ज्यादा है किसके कंपैरेटिवली, एम वन के कंपैरेटिवली। तो ये रिलेशन है जिसको अपने को फाइनली सॉल्व करना पड़ेगा। लेकिन इसके लिए तो मेरे पास एक मजेदार चीज अवेलेबल है ना, sum sum of the slope. Can you please tell me guys, M one plus M two, ये तो आपको सबको पता है, कम ऑन, ये M one plus M two कितना आता है, can you please tell me, minus two h by b, right. फटाफट लिख दो, तो ये हो गया minus four by b is minus one, तो ये हो गया फोर, राइट। इसको खुशी खुशी इक्वेशन नंबर वन कर देने का एज यूजुअल। ये है अपना प्रोडक्ट, कर दो प्रोडक्ट फटाफट। Can you please tell me the answer, M one M two is equal to, मैं भी आपके साथ करता हूँ, ए बाई बी, ए का वैल्यू है के, देखो मजेदार चीज, बी का वैल्यू माइनस वन, तो ये आ गया माइनस के, तो इसको इक्वेशन नंबर टू मैंने कर दिया। यहां तक तो मेरे ख्याल से किसी को कुछ ज्यादा डाउट नहीं होना चाहिए, तो बात खत्म हो गई। क्यों बताओ, क्यों बताओ, because ये पता है ना, ये तो पता है अपने को, राइट। तो ये एम टू के जगह पे I can substitute this, ये एम टू के जगह पे I can even substitute this, तो खत्म हो गया। देयरफॉर इक्वेशन वन बिकम्स, देखो वन को पहले करेंगे फिर टू को करेंगे, equation one becomes M one plus, देखो M one plus M two के जगह पे मैं डाल रहा हूँ ये वाला इक्वेशन, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया M one plus eight which is equal to कितना आ रहा है four, therefore two M one plus eight is equal to four. यहां से मिल गया एम वन का वैल्यू, देखो एट को एडजस्ट कर लिया तो फोर माइनस एट हो गया तो माइनस फोर, टू को डिवाइड किया तो माइनस टू, तो एम वन कितना हो गया माइनस टू। ये तो मेरे ख्याल से सबको सॉल्व करने जरूर आता है, राइट। तो चेक करते हैं, is my final answer is this? No. मेरा मेन एम क्या है, के का वैल्यू ढूंढो, है ना। के का वैल्यू ढूंढने के लिए मेरे को एम टू की जरूरत है, एम वन तो पता चल गया, तो एम टू कितना आएगा, एम टू कितना आएगा, सिक्स आएगा। गुड गुड, तो खत्म हो गया। अभी एम वन आ गया, एम टू आ गया, बात खत्म। चलो फिर, चलो फटाफट सॉल्व कर देते हैं। Therefore also from equation two, मैं दूसरा रास्ता बता रहा हूँ, फ्रॉम टू मैंने जो बताया इसमें डालो, एम टू निकालो और फिर कंपेयर करके छोड़ दो। इधर आप दूसरे इसमें से भी कर सकते हो। ये एम टू के जगह पे डाल दूंगा ये, तो M one M one plus eight, क्या किया मैंने, ये एम टू के जगह पे डाल दिया M one plus eight, right, which is equal to कितना होता है माइनस के। देयरफॉर चेक करो यहाँ पे कितना आ रहा है, M one square plus eight is equal to minus k.
Can you please tell me m one square कितना होने वाला है? माइनस टू का स्क्वायर फोर होने वाला है, plus eight is equal to minus k, तो के का वैल्यू खुशी खुशी हो गया minus twelve. Are you getting my point guys? K का वैल्यू हो गया माइनस ट्वेल्व। ओके, अच्छे से लिख दो, कुछ डाउट है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दीजिए। हर सेशन में कोशिश कर रहा हूँ कि तीन से चार सम हम लोग कवर करने का कोशिश करेंगे, क्योंकि काफी बड़े बड़े सम्स है एंड कंसेप्ट भी है। तो आज के सेशन को यहाँ पे ही रुकाते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में नए कंसेप्ट के साथ। तब तक के लिए good day, take care and thank you very much.